Covishield नाम की एक कंपनी को वैक्सीन का ठेका दिया। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में यह ठेका दिया गया और एक करोड़ दस लाख डोज इस कंपनी से मांगी गई। उसका दाम रखा गया डेढ़ सौ रुपए। उसके बाद जब ये वैक्सीन मार्केट में आई तो दुनिया के कई हिस्सों में हाहाकार मच गया, क्योंकि इस वैक्सीन को लगाने से वहां दुष्प्रभाव सामने आए, लोगों के लिए और मुश्किलें बढ़ी। और मार्च दो हज़ार इक्कीस में दुनिया के इन तमाम देशों ने Covishield के ऊपर बैन किया। जर्मनी ने, इटली ने, फ्रांस ने, स्पेन ने, नीदरलैंड ने, आयरलैंड ने, डेनमार्क ने, नॉर्वे ने, आइसलैंड ने, ऑस्ट्रिया ने, ये सारे देशों ने बैन किया कि Covishield हमारे देश में नहीं लगेगी मार्च दो हज़ार इक्कीस में। और जब मार्च दो हज़ार इक्कीस में दुनिया के तमाम देश बैन लगा रहे थे, तो मार्च दो हज़ार इक्कीस में ही हमारे भारत के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने और भारत की सरकार ने दस करोड़ डोज का फिर ठेका इसी कंपनी को दे दिया। दस करोड़ का ठेका फिर इसी कंपनी को दे दिया कि दस करोड़ डोज और बना बनाइए आप। आपने सुन लिया, मार्च में ही इन तमाम देशों ने बैन लगाया और मार्च में ही हमारे प्रधानमंत्री जी ने और भारत की सरकार ने कहा कि दस करोड़ डोज आप और तैयार कीजिए कोविड की, Covishield की। फिर आपको याद होगा क्या नाटक हुआ इस देश में। वैक्सीन लगवाने जाइए, सर्टिफिकेट मिलेगा, मोदी जी का चेहरा होगा, बड़ी बड़ी फोटो होगी, वो फोटो हट गई आज उस सर्टिफिकेट से, बड़ी बड़ी फोटो लगेगी, धन्यवाद मोदी जी के पोस्टर पूरे देश में लगेंगे, देखिए आपके लिए जीवन रक्षा कर रहे हैं, जीवन रक्षा कर रहे हैं, जीवन रक्षा कर रहे हैं। यह हल्ला मचाया बीजेपी वालों ने पूरे देश में।
अब आ जाइए मई दो हज़ार इक्कीस। मई दो हज़ार इक्कीस में इस वैक्सीन का दाम अचानक बढ़ा दिया जाता है, छह सौ रुपए कर दिया गया इस वैक्सीन का दाम। और जब इस वैक्सीन का दाम छह सौ रुपए किया गया, वो डाटा कहां है अलग अलग देशों में जब क्या दाम था, लेके आइए, उधर ही है वो। इसको छह सौ रुपए कर दिया गया। आप कल्पना कीजिए, देश तो महामारी से मर रहा है, लाशें शमशान में जलाई जा रही हैं, जगह नहीं है, लोग लाशें छोड़ के चले जा रहे हैं, चील कौवे कुत्ते भी नोचते रहे उनको, ये दृश्य देश ने देखा। उस समय में भारत की सरकार ने Covishield का दाम बढ़ाकर डेढ़ सौ रुपए से छह सौ रुपए कर दिया। और जब भारत में इसको छह सौ रुपए का किया गया तो दुनिया के अलग अलग देशों में, दीजिए जरा, मिल गया,
आज तक के इंटरव्यू में उसने कहा था।
दुनिया के अलग अलग देशों में कितना दाम था वो मैं आपको पढ़ के बता रहा हूं। अमेरिका में ये Covishield चार सौ रुपए की थी, बांग्लादेश में दो सौ अस्सी रुपए की थी, यू के में दो सौ दस रुपए की थी और यूरोपियन यूनियन में दो सौ दस रुपए इसका दाम था। और भारत की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी ने, जो फोटो लगा के घूम रहे थे प्रधानमंत्री जी का, धन्यवाद मोदी जी, उन्होंने इसका दाम बढ़ा के छह सौ रुपए कर दिया। और ये उसका एक इंटरव्यू है एक टीवी चैनल को, अदर पूनावाला का, जिसमें वो कह रहा साहब हमें डेढ़ सौ रुपए में भी मुनाफा हो रहा है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ये जो वैक्सीन हमने बनाई है इसका डेढ़ सौ में भी हमें फायदा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भाजपाइयों ने कहा भाई तुम्हें तो फायदा हो रहा है, हमें क्या फायदा हो रहा है? प्रधानमंत्री जी ने कहा कि तुम लोगों का जीवन बचाने के लिए समाज सेवा करने निकले हो, तुमको फायदा हो रहा है और भाजपा को फायदा नहीं हो रहा है, तो हम तुम्हारी वैक्सीन भी बिकने देंगे। तो बोला हुजूर करना क्या है? बोले हम छह सौ रुपए कर रहे हैं दाम तुम्हारा, छह सौ रुपए हो गया मई के महीने में। अब आ जाइए अगस्त दो हज़ार इक्कीस।
अगस्त दो हज़ार इक्कीस में, मई में जब दाम बढ़ गया, भाजपा वालों ने कहा अरे भाई तुम्हें फायदा हो रहा है डेढ़ सौ में, ये हमें मंजूर नहीं, तुम्हारा हम छह सौ रुपए कर रहे हैं, कमीशन पहुंचाओ। बावन करोड़ पचास लाख रुपए की रिश्वत भारतीय जनता पार्टी को दी गई। इसी कंपनी के द्वारा बावन करोड़ पचास लाख रुपए की रिश्वत भारतीय जनता पार्टी को दी गई। ये सीधा सीधा क्विड प्रो को का मामला है। दाम बढ़ाया गया और रिश्वत ली गई, छह सौ रुपए किया गया और बावन करोड़ की रिश्वत खाई गई। ये रिश्वत तो पकड़ी गई खुलेआम, टेबल के नीचे से अंदर खाने कितनी रिश्वत खाई होगी उसका तो कोई पता नहीं। इस Covishield कंपनी ने जब ब्रिटेन के अंदर इसके ऊपर केस हुआ, कुछ लोग गए कि ये इंजेक्शन लगाने की वजह से हार्ट अटैक हुआ, हमारे परिवारजनों की जान चली गई। आपने भारत में भी देखा होगा बहुत सारे लोगों की अचानक चल रहा है नौजवान तीस साल का, उसकी जान चली जाती है, हार्ट अटैक हो जाता है। कोई शादी में नाच रहा है उसकी जान चली जाती है, उस हार्ट अटैक हो जाता है। कोई जिम में एक्सरसाइज कर रहा है उसकी जान चली जाती है। देखा होगा आपने भारत में। एक हजार करोड़ रुपए का हर्जाना देने का मुकदमा इस कंपनी के ऊपर ब्रिटेन में हुआ। तब इस बात का खुलासा हुआ कि इसके दुष्प्रभाव के कारण लोगों की जान जा रही है। यह बात दुनिया के तमाम देशों को, मैं फिर दोहरा रहा हूं, दुनिया के तमाम देशों को, जर्मनी को, इटली को, फ्रांस को, नीदरलैंड को, आयरलैंड को, डेनमार्क को, नॉर्वे को, ऑस्ट्रिया को, आइसलैंड को, इन सारे देशों को मार्च दो हज़ार इक्कीस में पता चल गई। और उसी मार्च दो हज़ार इक्कीस में प्रधानमंत्री जी ने और भारत की सरकार ने दस करोड़ डोज का इसको ठेका दिया, दस करोड़ डोज इससे और बनाने के लिए कहा।